व्यूअर्स, जैसा कि आपने प्रीव्यू में देखा है, इस तरह का आज मैं आपको ट्रेंडिंग स्टेटस बनाना सिखाऊंगी। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर लो और साथ में इंस्टाग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है तो आप वहाँ से मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। तो स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो। उसके लिए मैं एक ऐप की ज़रूरत है जिसका नाम है Alight Motion। तो Alight Motion ऐप को ओपन कर लेते हैं। इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। प्लस पे टैप करेंगे, यहाँ से नाइन इंटू सिक्सटीन का रेशियो सेलेक्ट कर लेंगे। टेन एटी पी के साथ थर्टी एफ पी एस के साथ ब्लैक कलर के साथ क्रिएट प्रोजेक्ट पे टैप कर देंगे। इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा गाइस। तो प्लस पे टैप करना है, इमेज एंड वीडियो में जाना है, व्यू ऑल पे टैप करेंगे यहाँ से और यहाँ से जाके मैं एक वीडियो लेके आऊँगी। तो गाइस इस तरह की वीडियो अगर आपको नहीं पता कि कहाँ से डाउनलोड करते हैं तो उसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप भी वहाँ से वीडियो को वॉच कर लीजिएगा। तो गाइस हमारे पास वीडियो आ चुकी है, प्लस पे टैप करेंगे, इस तरह से वीडियो हमारे पास ऐड हो जाएगी। अब हमने क्या करना है, सबसे पहले तो इसका वॉल्यूम हम यहाँ से म्यूट कर लेते हैं इस तरह से। उसके बाद फिर से प्लस पे टैप करेंगे, इमेज एंड वीडियो में जाएंगे और जो वीडियो मैंने क्रिएट की थी वो मैं लेके आती हूँ इस तरह से, क्योंकि इसमें से हमें साउंड एक्सट्रैक्ट करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर लेंगे, फिर से इसी वीडियो को सिलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर देंगे। तो हमारे पास साउंड आ चुका है। अब हमने क्या करना है गाइस, जितना हमारा साउंड है उतनी हमने वीडियो रख लेनी है। जो एक्स्ट्रा वाला पार्ट है यहाँ से कट कर देंगे। स्टार्ट पे आ जाते हैं। अब हमने क्या करना है गाइस, साउंड के ऊपर हमने बीट मार्क लगाने हैं। साथ साथ मैं सुन लेती हूँ और साथ साथ बीट मार्क लगा लेती हूँ। तो गाइस यहाँ पे मैंने बीट मार्क लगा लिए हैं इस तरह से। अब हमने क्या करना है, प्लस के ऊपर टैप करना है और यहाँ से कोई सी भी शेप ले लेनी है। तो यहाँ से ये वाला रेक्टेंगल सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद थ्री डॉट पे क्लिक करूँगी और ये फिल स्क्रीन हो जाएगा इस तरह से। अब कलर एंड फिल में आना है, इसका कलर हमने यहाँ से ब्लैक कर देना है और इस तरह से इसको लास्ट तक एक्सटेंड करके इस वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे तो यहाँ तक आ जाएगा हमारा। अब हमने क्या करना है गाइस, ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी में चले जाना है और यहाँ से इसकी ओपेसिटी हम थोड़ी कम कर देंगे ताकि हमारी जो राइटिंग है इसके ऊपर साफ नज़र आए। तो गाइस इतनी मैंने सेवेंटी थ्री रख ली है। अब हमने स्टार्ट में आ जाना है, यहाँ प्लस पे टैप करेंगे, उसके बाद टेक्स्ट के ऊपर जाएंगे और यहाँ पे हम अपने लिरिक्स लिख लेंगे। तो गाइज़ यहाँ पे हमने लिरिक्स लिख ली। अब हमने क्या करना है, यहाँ कलर के ऑप्शन के ऊपर जाना है, इसका कलर हम वाइट कर लेते हैं और यहाँ से इसके साइज़ के ऊपर जाना है तो इसका साइज़ हम यहाँ से फोर्टी रख लेते हैं। इस तरह से हो गया। अब हमने क्या करना है, जहाँ पे रोबोटो रेगुलर लिखा हुआ है यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे हम फ़ॉन्ट चेंज करेंगे। तो यहाँ से मैं इसका फ़ॉन्ट कर लेती हूँ जमीर नूरी नस्तालीक और यहाँ से इस वाले ऑप्शन पे टैप करके इसको बीच में अलाइन कर देते हैं इस तरह से। तो अब ये हो गया। अब हम क्या करेंगे गाइज, इसको इतना कट कर लेंगे।
इतना इस ऑप्शन पे टैप करके कट कर लेते हैं। अब इसके अंदर हमने गाइस Animation यानी इफ़ेक्ट ऐड करने हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसी के ऊपर क्लिक करेंगे, मूव एंड ट्रांसफॉर्म में आ जाएंगे, स्टार्ट में आएंगे, यहाँ पे प्लस का आइकॉन देंगे और इसको सारा ऊपर की तरफ ले जाएंगे इस तरह से। थोड़ा सा आगे आएंगे, फिर से एक प्लस का साइन देंगे, इसको सारा नीचे ले आएंगे यहाँ पे। अब हमने क्या करना है, थोड़ा सा आगे आके यहाँ पे एक प्लस का साइन देना है और यहाँ लास्ट पे एक साइन दे के इसको सारा फुल ऊपर की तरफ ले जाना है इस तरह से। और अब हमने क्या करना है, इसके अंदर कर्व देना है। तो हम क्या करेंगे गाइज, यहाँ पे ले आएंगे, कर्व के ऑप्शन पे आएंगे। फर्स्ट कर्व जो है ऊपर की तरफ आपने करना है और जो लास्ट वाला कर्व है वो आपने नीचे की तरफ इस तरह से कर देना है। तो ये हमारा एक Animation कंप्लीट हो गया है। इस तरह से आएगा गाइस हमारा Animation. अब हमने क्या करना है, इस वाली राइटिंग के ऊपर टैप करना है। इस ऑप्शन पे टैप करेंगे तो हम यहाँ से कॉपी लेयर कर लेंगे। कॉपी लेयर करके उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ थोड़ा सा आगे आ जाना है। इसी ऑप्शन पे दोबारा टैप करके पेस्ट लेयर कर देंगे और हमारी नेक्स्ट लिरिक्स लिख लेंगे। इस तरह से हमें कोई भी चीज़ जो है नेक्स्ट ऐड करने की आगे ज़रूरत नहीं, यानी हमें राइटिंग वगैरह साइज़ वगैरह चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ टाइमिंग के ऊपर आ जाएंगे और उसके बाद हमने क्या करना है, इसका साइज़ हमने छोटा करना है गाइस। तो इस वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे तो यहाँ पे हमारा Animation भी इसके अंदर ऐड रहेगा और साइज़ भी इसका छोटा हो जाएगा। तो ऐसे करते हैं, अब इसके अंदर लिरिक्स लिख लेती हूँ मैं जल्दी से। तो गाइस अब हमने क्या किया, सारी लिरिक्स को लिख लिया है इस तरह से हमने। अब हमने क्या करना है, यहाँ स्टार्ट पे आ जाना है, टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। सबकी डुप्लीकेट लेयर हमने इस तरह से करते जाना है। टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ से डुप्लीकेट करेंगे इस वाले ऑप्शन पे टैप करके। तो मैं जल्दी जल्दी से डुप्लीकेट लेयर कर लेती हूँ। तो गाइस इनकी मैंने डुप्लीकेट लेयर कर ली है। अब हमने क्या करना है, यहाँ स्टार्ट पे आ जाना है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, यानी टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद हम इसको ऊपर की तरफ ले जाएंगे यहाँ पे और एडिट के ऊपर आ जाएंगे। इस तरह से इसको यहाँ से डिलीट करके हम इसके अंदर कोई सी भी इमोजी ऐड कर देंगे। तो मैं यहाँ से ये वाली इमोजी इसमें ऐड कर देती हूँ इस तरह से। ये देखें गाइस, हमें इमोजी नज़र नहीं आ रही। उसके लिए हमने क्या करना है, कलर वाले ऑप्शन के ऊपर चले जाना है और ये सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके इसको सारा नीचे की तरफ कर देंगे। तो ये हमें इमोजी नज़र आना शुरू हो जाएगी। और इमोजी का जो हम साइज़ है यहाँ से थोड़ा छोटा कर लेते हैं, इतना कर लेते हैं, यहाँ से टिक करके ओके कर देते हैं। इस तरह से आपने सबके अंदर इमोजी ऐड कर लेनी है। ऐसे टेक्स्ट के ऊपर आपने क्लिक करना है, उसके बाद इस, इस तरह से ऊपर ले जाना है इसको और यहाँ से एडिट टेक्स्ट के ऊपर आके आपने यहाँ से डिलीट करके तो आप इसमें कोई सी भी इमोजी ऐड कर सकते हैं। जैसे आप इमोजी ऐड करेंगे उसके बाद आप कलर के ऑप्शन पे चले जाएंगे, सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके इस तरह से करेंगे तो आपकी इमोजी आपको नज़र आना शुरू हो जाएगी। और सारी इमोजीज़ का आपने जो साइज़ है थर्टी टू रख लेना है आपने इस तरह से। तो मैं जल्दी जल्दी से कर लेती हूँ।
तो गाइज़ यहाँ पे मैंने सारी इमोजीज लगा ली हैं, इस तरह से हमारे पास आ चुकी हैं। अब हमने क्या करना है गाइज़, इसके अंदर हमने जो है वो इफ़ेक्ट ऐड करने हैं। तो हम क्या करेंगे गाइज़, जो आपको प्रोजेक्ट मैं दूंगी डिस्क्रिप्शन में, जिसका लिंक आपने उस प्रोजेक्ट को ओपन कर लेना है। इस तरह से मैं बैक जाती हूँ। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे आएंगे, इस वाले ऑप्शन पे टैप करेंगे इस तरह से, फिर इफ़ेक्ट के ऊपर चले जाएंगे। जैसे इफ़ेक्ट के ऊपर जाएंगे आपने यहाँ थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर लेना है, यहाँ से कॉपी इफ़ेक्ट करके वापस आ जाना है। जैसे आप कॉपी इफ़ेक्ट करके वापस आएंगे आपने उसी प्रोजेक्ट के ऊपर आ जाना है जिसके ऊपर आप काम कर रहे थे। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले तो हमने इस वाले टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, उसके बाद इफ़ेक्ट के अंदर चले जाना है। जैसे इफ़ेक्ट के अंदर जाएंगे हम यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर हम क्लिक करेंगे, यहाँ से इफ़ेक्ट को हम पेस्ट कर देंगे। इफ़ेक्ट को जैसे ही पेस्ट करेंगे हम तो इस तरह से हमारे पास आ जाएगा कुछ इस तरह से। ये देखें डांसिंग इफ़ेक्ट हमारे पास आ जाएगा राइटिंग का। तो इसी तरह हमने क्या करना है, राइटिंग के ऊपर क्लिक करना है, यानी इस टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है, इफेक्ट के अंदर जाना है, थ्री डॉट पे क्लिक करके इनको पेस्ट इफेक्ट करते जाना है। तो इस प्रोजेक्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो आपने भी ऐसे ही करना है। इस तरह से आपने पेस्ट करते जाना है सबके अंदर। तो मैं जल्दी जल्दी से कर लेती हूँ इस तरह से। तो गाइज़ हमने इसके अंदर जो इफ़ेक्ट ऐड किया है, हमारी वीडियो जो है वो बन के रेडी हो चुकी है। मैं आपको प्ले करके दिखा देती हूँ इस तरह की बनी है। गाइज़ उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगे तो लाइक कर देना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। फिर मिलेंगे एक नई ट्रेंडिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।